एक छोटे से गांव में एक मुखिया रहा करता था। उस मुखिया का नाम था रुद्रा। रुद्रा काफ़ी बड़ा बदमाश था। वो हमेशा गांव वालों को परेशान किया करता था और उन्हें चैन से जीने नहीं देता था। उसी गांव में मायरा नाम की एक विधवा औरत रहा करती थी। उसका पति मर चुका था, इसलिए वो विधवा हो चुकी थी और वो अकेली थी। वो अपने घर में अकेले ही रहा करती थी और उसके साथ कोई भी नहीं था। जब ये बात रुद्रा को मालूम पड़ता है तो रुद्रा सोचता है, अरे वाह, उस लड़की का कोई भी नहीं है, उसका पति मर चुका है, तो मुझे इस बात का फ़ायदा उठाना चाहिए, मुझे उसके पास जाना चाहिए और उसे अपनी शादी के लिए मनाना चाहिए, मैं उससे शादी करूंगा। इतना सोचकर वो मायरा के पास जाता है और कहता है, अब तो तेरा पति मर चुका है और मैं इस गांव का मुखिया हूँ, तो जल्दी से मुझसे शादी कर ले। मेरी पहले से एक बीवी है, लेकिन मैं तुझे भी अपनी बीवी बना के रखूंगा। इतना कहकर वो मायरा के पास जाने लगता है और उसे परेशान करने लगता है। तभी मायरा डर जाती है और वो जोर जोर से चिल्लाने लगती है, मुझे कोई बचाओ, मुझे कोई बचाओ, ये मुखिया मुझे परेशान कर रहा है। तभी घर के बाहर से वरुण नाम का एक आदमी उस आवाज़ को सुन लेता है और वो घर के अंदर जाता है मायरा को बचाने के लिए। तो वो देखता है कि रुद्रा मायरा को परेशान कर रहा है। तो वरुण उस मुखिया की खूब ज़्यादा पिटाई करता है और कहता है, तुम इस गांव के मुखिया हो और तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम एक औरत को परेशान कर रहे हो। इतना कहकर वो उसे खूब ज़्यादा पीटता है और वहाँ से भगा देता है।